नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आशा करता हूँ सब कुशल मंगल होंगे। और मैं आपका सिद्धार्थ आपके बीच आ गया हूँ फिर से अपने एक नए नए एनालिसिस वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों कल की मार्केट पे कि कल की मार्केट कैसी हो सकती है, कैसे क्या लेवल्स नए बने हैं, कहाँ पे मार्केट ब्रेकआउट कर सकता है, कहाँ से मार्केट में बड़ा फॉल आ सकता है, हर एक चीज़ भी अपन दोस्तों हमेशा की तरह बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर आप पेज पे पहली बार आए हो दोस्तों तो पेज को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, then bell icon ज़रूर चालू कर लें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए मैं अच्छा अच्छा कंटेंट लाने की कोशिश करूं, डेली बेसिस पे एनालिसिस लाने की कोशिश करूं, जो कि मैं अक्सर लाता भी हूं। उसी के दोस्तों दोस्तों अभी एक कैंडल स्टिक का कोर्स हम लोगों ने स्टार्ट किया है इस पेज के ऊपर, जो कि आपको शॉर्ट्स में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट भी उसकी मैंने बनाई हुई है, वो भी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों इनको आप ज़रूर देखें और इनसे बेनिफिट लें, कहीं ना कहीं आपके मार्केट में ये काम आ सकते हैं। कंटिन्यूटी में ये आपको मिलेगी दोस्तों अपने पेज पे, तो आप इनको जाके देख सकते हैं। चलो वीडियो को लंबा नहीं करते हैं दोस्तों, सीधे चलते हैं अपने चार्ट पे और देखते हैं कि मार्केट में क्या स्ट्रक्चर बन रहा है और क्या नए लेवल्स निकल रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं निफ्टी पे कि निफ्टी का क्या नया स्ट्रक्चर बना है, कहाँ पे मार्केट अभी है और क्या नया लेवल आपको मिल सकता है, वो सर एक चीज़ पे बात करेंगे। उससे पहले थोड़ा सा जाएंगे दोस्तों लास्ट डे की मार्केट, फ्राइडे की मार्केट पे कि फ्राइडे की मार्केट में क्या हुआ। आपको पता हो दोस्तों तो कल भी एक छोटा सा सेशन था, लगभग डेढ़ दो घंटे का ये सेशन था। ये भी अपन लाइव आके ट्रेड किया था, बाकी ज़्यादा कुछ रहा नहीं, मार्केट ये साइड बेस सा था। तो इसके ऊपर भी अपन बात करेंगे कि ये मार्केट में किस तरह से हमें मूव्स दिखा सकता है, क्या फॉल आ सकता है, उस पर भी बात करेंगे। बट सबसे पहले चलते हैं दोस्तों अपन फ्राइडे पे। फ्राइडे पे अगर आप देखोगे दोस्तों ये अपने पूरे लेवल थे और ये ट्रेड लाइन का मैंने आपको दिया हुआ था दोस्तों कि ट्रेड लाइन के ऊपर मार्केट निकला था। Then अगर ये सस्टेन कर जाता है तो एक बड़ी मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। आप देखोगे तो यहाँ से एक बड़ी मूवमेंट कैप्चर हुई जो कि ओवरऑल हाई था, वहाँ तक मार्केट ने आपको टाइम दिया और उसके ऊपर भी मैंने आपको एक टारगेट दिया हुआ था, वो था दोस्तों 344 वाला। उस 344 के टारगेट को इसने टच किया। फ्राइडे को वहाँ पे टच करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट ने प्रॉफिट बुकिंग किया, जो कि एक अच्छी बात है, करना चाहिए था। आधे घंटे यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई और मार्केट अच्छी खासी क्लोजिंग थी। यहाँ पे ही दोस्तों मुझे इंडिकेट मिल गया था, यहाँ पे ही मेरा नज़रिया मार्केट को लेके हो गया था कि कल को एक बड़ा गैप अप हो सकता है। मैंने कुछ लोगों को बोला भी था, अपने मिलने वालों को और अपने क्लाइंट्स को और अपने जो ग्रुप में लोग हैं उनको मैं पहले ही बता दिया था कि कहीं ना कहीं यहाँ पे मार्केट गैप अप हो सकता है कल, और एक अच्छा खासा मार्केट गैप अप हुआ। Then यहाँ पे मार्केट रुका। यही चीज़ सेम मैंने बोली थी कि मार्केट को एक टाइम निकालना चाहिए, वही मार्केट ने किया दोस्तों कि मार्केट ने एक अच्छा खासा कल की प्री मार्केट जो भी थी उसमें टाइम निकाला, एक टेस्टिंग मार्केट थी उसमें अच्छा खासा टाइम निकाला। Then time निकाल के यहाँ से मार्केट ने अगेन रिवर्सल नहीं किया और मार्केट ने अपने आप को होल्ड किया है, जो कि एक बहुत अच्छी मूवमेंट दिख रही है दोस्तों बाइंग साइड में कि अगर मार्केट अपने आप को होल्ड कर रहा है तो हो सकता है हमें नए लेवल देखने को मिले और कोई ना कोई एक नया लेवल अपने को मिले।
तो दोस्तों इसी के ऊपर अपन प्लान करते हैं कि कहाँ पे हमें अब बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी बन सकती है, कहाँ पे से वापस से फॉल आ सकता है मार्केट में, हम उसको कैसे कैप्चर करें, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे कैसे क्या प्राइस एक्शन बनेंगे, कैसे क्या नहीं बनेंगे, उस पर अपन बात कर लेते हैं। सबसे जो मेन बात करूँगा दोस्तों मैं वो ये लेवल पे करूँगा। ये जो अपना लेवल था तीन सौ चौवालीस वाला एक बहुत अच्छा लेवल अभी बन गया है। इसके ऊपर कहीं ना कहीं भी मार्केट है तो मार्केट कहीं ना कहीं बाइंग साइड मार्केट है, आप बाइंग के लिए प्लान कर सकते हो, बट सेलिंग के लिए भी आप प्लान करोगे। सेलिंग के लिए प्लान आपको कब करना है दोस्तों, जब कहीं ना कहीं ये मार्केट 288 के आसपास आपको नजर आती है। यहाँ तक अगर दोस्तों आप सॉरी दोस्तों मार्केट देखो अगर यहाँ से एक बड़ा रिजेक्शन ले रही है इस लेवल से, कहीं ना कहीं यहाँ से मार्केट रिटेस्ट करके नीचे की तरफ निकलती है तो अपन नीचे के लेवल्स के लिए प्लान कर सकते हैं। लेवल अपने सेम रहेंगे बट एक बड़ा टारगेट आपका रहेगा ये 125 वाला, यहाँ तक के लिए आप प्लान कर सकते हो अगर सेलिंग आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आके कहीं ना कहीं मार्केट सपोर्ट ले सकती है। अगेन यहाँ से भी आपकी सेलिंग आती है तो फिर नीचे के लेवल कंटिन्यू यही बने रहेंगे जो अपने पुराने लेवल हैं। लेवल दोस्तों आपको मार्क करके रखने हैं, हर एक लेवल आपको मार्क करके रखने हैं। ये सारे लेवल बहुत बड़े बड़े लेवल हैं, छोटे लेवल नहीं है, लगभग सत्तर सत्तर साठ साठ पॉइंट के ये लेवल हैं, तो आप इनको मार्क करके रखें। सेलिंग के लिए प्लान आप यहाँ से करोगे, बट अभी मेरा मूवमेंट सेलिंग को लेके बिल्कुल भी नहीं है। आने वाला जो वीक है हो सकता है एक अच्छा पॉजिटिव हमें दिखे और अच्छे नए हमें टारगेट देखने को मिले निफ्टी की तरफ से। तो बाइंग के लिए आप प्लान करो अच्छा खासा। डीप पे अगर आपको बाइंग मिल रही है तो आप डीप पे बाइंग करो। अच्छा खासा मार्केट अगर गैप अप हो रही है ओपन तो आप मार्केट का स्ट्रक्चर समझो, मार्केट में बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनती है अपने किसी लेवल से, वहाँ पे आप बाइंग के लिए प्लान करो। अग्रेसिवली आप बाइंग कब कर लोगे, कल की मार्केट में अगर मार्केट 422 के ऊपर सस्टेन हो जाता है दोस्तों, या कोई यहाँ पे टाइम निकालता है then retest करके मार्केट निकलता है, तो आप ऊपर के लेवल के लिए प्लान कर सकते हो। चार सौ अट्ठासी आपका पहला लेवल रहेगा, पाँच सौ छप्पन दो सौ दूसरा लेवल रहेगा, तीसरा लेवल रहेगा दोस्तों आपको छः सौ चौवालीस वाला। ये तीन लेवल के लिए आप कल की मार्केट में प्लान कर सकते हो। इसके ऊपर भी अगर मार्केट निकलती है तो ऊपर के लिए भी अपन ने प्लान निकाले हुए हैं, बट अभी के लिए यहाँ पे काफ़ी है, मैंने अभी डिसाइड नहीं किया है वो प्लान कि आप उसके लिए करो। एक बड़ा अगर मार्केट मूवमेंट देती है तब भी इतना आप आराम से कैप्चर कर पाओगे एक दिन में, इससे ज़्यादा पॉसिबल शायद मुझे लग नहीं रहा है कि होगा। हाँ, बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन हो जाती है तो उसमें कुछ लेवल चलते नहीं है, आपको मार्केट की मूवमेंट के हिसाब से वहाँ पे काम करना है। देन एक छोटा बहुत साइडवेज मार्केट अगर कहीं ओपन हो रही है कल, जैसे ये गैप अप पोजीशन में हो गया कि इसके ऊपर कहीं मार्केट ओपन होकर ये लेवल के ऊपर टाइम निकाल रही है, तो आप कंटिन्यू ऊपर के लिए प्लान कर सकते हो। लेकिन अगर एक मार्केट साइडवेज ओपन हो रही है यहाँ पे, तो आपको मार्केट का स्ट्रक्चर देखना है। तीस मिनट वाली जो अपनी स्ट्रेटजी है वो यहाँ पे फॉलो करनी है, आपको मार्क करनी है। जहाँ पे भी आप मार्केट निकलती हुई देखते हैं ऊपर की साइड निकलती है आप बाइंग के लिए प्लान करो, नीचे की साइड निकलती है तो आप सेलिंग के लिए प्लान करो। देन अग्रेसिवली सेलिंग आप इसके नीचे ही करोगे, मैंने बता दिया है। यहाँ पे किसी भी तरह से गैप डाउन साइड बेज किसी भी तरह से मार्केट आती है, ये लेवल अगर नीचे तोड़ती है टू एटी एट का, तो आप सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हो। निफ्टी में इतना सही है, बाकी कुछ नया है ही नहीं दोस्तों, सारी चीज़ें वही है, लेवल वही है। फिर भी आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं आपके लिए प्रोवाइड करवा देता हूँ, या फिर आपको वीडियो को पोस्ट करके यहाँ से स्क्रीनशॉट इसका ले लेना। ये लेवल आपको डाल लेने हैं, सारे मार्क कर लेने हैं। सेलिंग के लिए ये लेवल रहेगा, बाइंग के लिए ये लेवल रहेगा। इस जोन में अगर आप बाइंग सेलिंग नहीं करते हो तो एक अच्छी बात है, बाकी वो फिर आपका अपना व्यू है।
तो दोस्तों ये रही बात निफ्टी पे। इसके बाद अपन चलते हैं दोस्तों बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी पे जाने से पहले अगेन फिर से अपने चैनल पे आऊँगा, और अगर आप चैनल पे दोस्तों पहली बार आए हो तो बिल्कुल आप पेज को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन जरूर चालू कर लेना। उसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे बताना जरूर कि आपको हमारी एनालिसिस कैसी लग रही है। चलो अपन बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी पे। बैंक निफ्टी पे भी दोस्तों अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छा स्ट्रक्चर बनता हुआ नजर आ रहा है। और जो गैप वाला एरिया था दोस्तों, ये साइड वेज जो एरिया है, ये अब पूरा फील होने के मूड में है। आप देखोगे तो बड़ा ये गैप एरिया है, ये कहीं ना कहीं कवर होना था कभी ना कभी, क्योंकि दोस्तों मार्केट में अगर कोई भी गैप बनी है ना तो आप ये लेके चलो कि वो गैप कभी ना कभी कवर होनी है, उसको होना पड़ेगा, वो होए बिना नहीं रह सकती। मार्केट यहाँ से फॉल हो सकता था नीचे, बट ये गैप कवर करना था इसको, तो ये करना पड़ेगा। हो सकता है फिर अगेन इसको कवर करके फॉल आ जाए, बट एक अगर बड़ा गैप बड़ा गैप डाउन मार्केट ओपन हुई है तो वो गैप उसको फील करना जरूरी होता है और वो मार्केट आज कर रही है। आप देखोगे वन डे के टाइम पीरियड पे अगर मैं इसको लेके जाता हूँ, ये पंद्रह मिनट का नहीं है दोस्तों, अपन पंद्रह मिनट में बात करते हैं इसलिए मैंने पंद्रह मिनट लिखा है, बट आप यहाँ पे देखोगे तो ये डे फॉर्मेट में चार्ट है। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा दोस्तों कि एक ट्रेड लाइन था, यहाँ पे आप देखोगे तो ये ट्रेड लाइन था, यहाँ पे एक सेलिंग आई, then again market ऊपर निकला, बट यहाँ पे अगेन यहाँ से फिर से सपोर्ट लिया, then फिर सेलिंग आई, फिर यहाँ पे ऊपर गया मार्केट, यहाँ पे सपोर्ट लिया और एक बड़ा गैप डाउन मार्केट ओपन हो गया। बट अगर अभी आप देखोगे तो यहाँ पे भी लगभग लगभग गया था मार्केट, लेकिन सेलिंग आ गई। लेकिन अब की बार आप देखोगे तो अच्छा खासा यहाँ पे बड़ी मूवमेंट आई, एक बड़ी ग्रीन कैंडल क्लोज हुई। Then आप जो कल की मार्केट देखोगे, सैटरडे वाली मार्केट, और सैटरडे की मार्केट ने कहीं ना कहीं ट्रेड लाइन के ऊपर क्लोज किया है। तो एक लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपका प्लान है, आप लॉन्ग करना चाहते हो, फ्यूचर में ट्रेड करना चाहते हो, या फिर कोई नेक्स्ट एक्सपायरी में आप ट्रेड करना चाहते हो, तो आप किसी दूर की प्रीमियम में इसके ऊपर है ना प्लान कर सकते हो। ये मार्केट अगर आपकी क्लोज हो जाती है कौन से लेवल के ऊपर, जो अपना लेवल है थ्री सिक्स थ्री, छः सौ सॉरी तीन सौ तिरसठ वाला जो लेवल है, देखोगे आप कहीं ना कहीं यहाँ से इसने रिजेक्शन लिया, फिर तीन सौ तिरसठ वाले लेवल के ऊपर आप प्लान कर सकते हो कल की मार्केट में। कल की मार्केट में मैं इसको अपने वन आवर्स में भी अगर आप देखते हो तो वन आवर्स में भी एक अच्छा खासा ट्रेड लाइन के ऊपर क्लोज है। कहीं ना कहीं ये लेवल अब निकालता है मार्केट। ये लेवल है तीन सौ छिहत्तर के आसपास आप लेके चलो, पिचहत्तर छिहत्तर, आप तो चार सौ लेके चलो। अगर चार सौ का लेवल कल मार्केट निकाल देती है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट अगर ये निकल जाती है, then यहाँ पे सस्टेंड होकर मार्केट ऊपर निकलती है, तो फिर आप अपने लेवल हैं अगले फाइव डबल एट, फिर ट्रिपल एट, then उसके बाद वन डबल एट, इन तीन लेवल के लिए आप प्लान कर सकते हो कल की मार्केट में, क्योंकि अच्छे भी बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको बन सकती है यहाँ पे मार्केट में। बट अगर इस ट्रेड लाइन के नीचे मार्केट कल आ जाती है अगेन फिर से, तो फिर आप दो सौ बारह के नीचे सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हो। साइडवेज होके आती है मार्केट या गैप डाउन होके आती है मार्केट तो आप इसके नीचे प्लान कर सकते हो। नीचे के लेवल सेम रहेंगे, ये पूरा जोन है, यहाँ तक के लिए आप प्लान करो। इसको मैं रेड कर देता हूँ आपके लिए, यहाँ तक के लिए आप प्लान कर सकते हो। Then यहाँ पे आपको डीप पे कहीं ना कहीं बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। बट ये जो लेवल है एट डबल फाइव तक का, यहाँ के लिए आपका पहला टारगेट रहेगा, यहाँ के लिए आप प्लान कर सकते हो। यहाँ से भी नीचे अगर मार्केट निकलती है तो फिर सेकंड टारगेट आपका ये रहेगा, ये लेवल पाँच सौ पचहत्तर वाला, यहाँ तक के लिए आप प्लान कर सकते हो। इसको भी मैं आपके लिए रेड कर देता हूँ बॉक्स को। ये बॉक्स तक का आपका टारगेट रहेगा। बीच के जो लेवल है यहाँ पे भी मार्केट कहीं ना कहीं टेस्ट कर सकते हैं। बाकी एक बड़ा फॉल आएगा ना, तो बड़ा फॉल आपको सीधा नीचे के टारगेट देंगे। ये दोनों टारगेट आपको नीचे के लिए आप प्लान कर सकते हो। बट प्लान कब करना है, जब मार्केट आपको 222 के नीचे नज़र आती है और थोड़ा सा यहाँ पर रिटेस्ट करके मार्केट इस ट्रेड लाइन के साथ नीचे अगर आती है तो आप प्लान कर सकते हो। बाकी ये जो एरिया है दो सौ बारह से लेके तीन सौ तिरसठ वाला, इस जोन में आपको ट्रेड नहीं करनी है अभी। और यहाँ पे मार्केट के आपको मूवमेंट देखनी है, जिधर आपको मूवमेंट मिलती है उधर आप प्लान कर सकते हो। एक बड़ा गैप अप, एक बड़ा गैप डाउन अगर मार्केट ओपन हो जाती है तो आप फिर अपने लेवल्स के अकॉर्डिंग प्लान करो। लेवल पे मार्केट टाइम निकाल रही है, रिटेस्ट कर रही है, then ऊपर निकल रही है तो ऊपर के लिए प्लान करो, then rejection आ रहा है तो नीचे के लिए प्लान करो। सेम नीचे भी अगर कंटिन्यू मार्केट कर रही है, बड़ा गैप डाउन करके रिजेक्शन लेती है, रिटेस्ट करती है, रिजेक्शन लेती है, तो आप नीचे के लेवल के लिए प्लान करो। Then अगर डीप पे अगर सपोर्ट लेके मार्केट रिवर्स होती है तो आप ऊपर के लिए प्लान करो। अपने सारे जो ये लेवल है, मेजर लेवल है, मैं कोई चेंज नहीं कर रहा हूँ। बहुत बड़े बड़े लेवल है, जूम में नहीं करता हूँ इसलिए आपको दिखता नहीं है, बाकी काफ़ी बड़े बड़े लेवल है। तो ये सारे लेवल आप पोज करके निकाल सकते हो। छोटा मैं इसको कर देता हूँ, यहाँ तक के लिए अभी आप प्लान करो 188 के लिए, और नीचे के ये लेवल है इनके लिए आप प्लान करो और अपने जो चार्ट है उस पर आप इनको ड्रॉ करो, लेवल्स निकालो, ट्रेड लाइन डालो और कंटिन्यू इसको करने की कोशिश करो। तो दोस्तों यही अपने बैंक निफ्टी पे है, बाकी ज़्यादा कुछ है नहीं। और मैं कोशिश करूँगा कि कल की मार्केट में भी आपके बीच लाइव आके ट्रेड करने की अपन कोशिश करेंगे, नए लेवल्स अपडेट होते हैं तो उसके ऊपर बात करेंगे, मार्केट के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग प्लानिंग करेंगे। मैं डेली कुछ ना कुछ लाइव लाके आपके लिए कोशिश कर रहा हूँ अच्छे कंटेंट प्रोवाइड करवाने की। आप देखोगे तो अपन एक मार्च को भी लाइव आए थे, आप जाके देख सकते हो, वन आवर्स के लिए पूरा मैं लाइव था। आज भी मैं लाइव आया हूँ दोस्तों, और बेसिक्स के ऊपर मैंने बात की है कि मार्केट के जो बेसिक्स होते हैं स्टॉक्स मार्केट के, उसके ऊपर हमें किस तरह से काम करना है, क्या चीज़ें हमें आनी चाहिए, क्या नहीं आनी चाहिए। लोगों से मैंने क्वेश्चन आंसर भी किए कि उनके कोई क्वेश्चन था मैं इनका आंसर देने की कोशिश करूँ। तो ये पूरा मैं अभी आज लाइव आया था, आप इसको जाके ज़रूर देखो। इसमें मैंने बेसिक चीज़ें बताई है कि मार्केट में जब कोई ट्रेडर ट्रेडिंग करने के लिए आया है तो उसको क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए, उसी के बाद वो ट्रेड करे, उन चीज़ों के ऊपर मैंने डिस्कस किया है। और भी कई सारे कमिटमेंट मैंने इस वीडियो में किए हैं, तो आप जाके बिल्कुल देख सकते हो।
और इसके साथ अपना जो कोर्स चल रहा है दोस्तों कैंडल स्टिक, इसको आप बिल्कुल भी मिस ना करें। मेरी कोशिश है कि एक से दो बार आप इसको ज़रूर देखें और कैंडल को आप देखें कैसे वो मार्केट में काम कर रही है। ओके दोस्तों, आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। देन वीडियो को शेयर ज़रूर करें अपने मिलने वालों को जो लोग ट्रेडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो बिल्कुल लाइक करने एंड शेयर कर दे। और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो अभी आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन चालू कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय दोस्तों।